अब आप खरीद सकते हैं शिव्ज मिजुक फ्लूट, अमेजन पर वो भी किफायती दामने, इसके साथ आपको मिलेगा एक कैरी बैग, एक बासुरी और लिखा हुआ मैनुवल नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखने की कोशिश करेंगे, जो IPL की theme tuning है, starting tune, उसको हम सीखने की कोशिश करेंगे, ये flute है, शिव्ज मुजिक कमपनी की आने की मेरी ही कमपनी है, और इसकी scale है C natural, और ये premium flute है, तो इसकी price है 1499, और आप इसको ले सकते हैं, डिस्क्रि तो एक बार मैं आपको सुना देता हूँ, और फिर मैं आपको notes बताऊँगा, और अगर आपको returnment notes चाहिए, तो आप telegram group join कर सकते हैं, और इसके लाब आप whatsapp पर भी personal class join कर सकते हैं, तो आईए एक बार सुनते हैं तो ठीके दोश्तों, इस तरह की tuning है, और इसको जब आप बजाते हैं, तो आपको नी note से start करना है, medium octave वाला, जो हम बोलते हैं, सा, रे, ग, म, प, ध, नी, तो ये जो नी note हुआ, वहाँ से आपको उठाना है, जो medium octave का नी note हुआ, वहाँ से आपको उठाना है पहले आपको हाई में जाना है, फिर वापस low में आना है फिर आपको नी से jump करना है, सा पर ही, लेकिन सा पर आपको हलकी से हरकत लेनी है ठीके दोस्तों, तो music में जो सबसे important चीज होती है, वो होती है timing, अब जैसे अगर आप timing change कर देंगे, मतलब कि एक एक note के बीच का जो gap है, उसको आप variation करेंगे, तो tuning change हो जाएगी, भले ही आप notes वो बजाएं, लेकिन timing का बहुत फ़रक है, तो इसलिए आप video को ध्यान से song है, उसमें कहा कहा पर gap लिया गया है, वो आपको ध्यान से सुनना है, तो आप note करेंगे, कहीं पर जल्दी, कहीं पर धीरे, तो उस वजए से एक composition बनके आती है, ठीके दोस्तों, सिर्फ notation से नहीं बनती है composition, तो अब इसके बाद देख लेते हैं, इसमें आपको क्या करना है, simple है, नी, नी, सा, सा, नी, नी, धा, धा, नी, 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 सा, सा, नी, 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 ठीके दोस्तों, सिर्फ तीन notes है, नी, धा, सा, फिर से देखें, तो जो सबसे ज़्यादा note यूज हो रहा है, वो है नी note, ठीके दोस्तों, तो आप इसको try कीजिए, play करने का, और अगर आप online class जॉइन करते हैं, मेरी WhatsApp नमबर दिया हुए, तो आप उसमें मुझे सुना भी सकते हैं, ठीके दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ, आपको समझ मैं होगा, मिलते हम अगले वीडियो में तब तक लिए नमस्कार,